Hello friend, welcome to bpsc platform. आज का जो हमारा सेशन होगा एक्सपेक्टेड क्वेश्चन Revision Series का पार्ट 32, और आज के सेशन में हम लोग करेंगे bpsc Previous Year जो Modern History के सवाल पूछे गए हैं उसका पार्ट 5। अभी तक हम लोगों ने पार्ट, अ, 4 तक किया है और इसके बाद एक और पार्ट आएगा पार्ट 6। उसके बाद जो भी सवाल Modern History में पूछे गए हैं bpsc prelims में वो सारे सवाल कवर हो जाएंगे। और इसके बाद मेरा एक वीडियो आएगा, अ, हिस्ट्री को लेके कि कौन-कौन सा टॉपिक है जो आपको bpsc के लिए पढ़ना है, ज़्यादा फोकस करना फॉर द bpsc prelims. वो मैं आपको वीडियो बना के दूंगा। एक होगा 30 मिनट या 25 मिनट का वीडियो होगा जिससे आपको बहुत कुछ, मतलब बहुत हेल्पफुल वीडियो होगा आपके लिए। और मैं आपको बता दूं कि अभी आपको यूनियन बजट और यूनियन बजट और यूनियन इकोनॉमी सर्वे, ठीक है, इस दोनों का वीडियो आपको मिलने वाला है बहुत ही जल्द। इस वीक के एंड तक आपको यूनियन बजट मिल जाएगा दो पार्ट में, और आपको नेक्स्ट मंडे तक, मीन्स कि जो मंडे आने वाला है उस मंडे तक आपको इकोनॉमिक सर्वे भी आपको मिल जाएगा। ये दोनों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है फॉर द bpsc prelims. कोई भी एग्जाम हो, सारे एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। पहले मैं एक थ्योरेटिकल वीडियो ब-, दूंगा, फिर उसके बाद मैं इसके ऊपर जितना भी एमसीक्यू है मैं वो करवा दूंगा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहेगा, पूरा बाइलिंगुअल रहेगा, बहुत ही ज़्यादा बाइलिंगुअल। आपको पूरे कंटेंट को हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको देखने को मिलेगा और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको मैं बजट बताऊंगा, बहुत ही सरल भाषा में, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। बजट बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट होता है, लेकिन हम लोग वहाँ पे अच्छे तरीके से कवर करेंगे, तो जल्दी मिलेगा। ये तो बजट का पार्ट 1 आपको दो, एक, दो, एक से दो दिन के अंदर ही आपको मिलने वाला है। बेसिकली कंटेंट तैयार है, बस उसको रिकॉर्ड करना है। तो आज के सेशन में हम लोग करेंगे पार्ट 5, और पार्ट 5 में करेंगे सवाल नंबर 121 से लेके 150 तक के। हम लोग पिछले वीडियो में 120 नंबर सवाल तक किया था। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो हमारा आज का सेशन होगा 121 क्वेश्चन से। चलिए, तो सवाल नंबर 121 कहता है, when did attempt of the murder of Kingsford made at Muzaffarpur. Kingsford की हत्या का प्रयास मुजफ्फरपुर में कब किया गया? किंग्सफोर्ड की अगर हम बात करेंगे तो इनका हत्या का प्रयास 1908 में किया गया। और बेसिकली अगर आप बात करें किंग्सफोर्ड की बात करें, इसका नाम था डगलस किंग्सफोर्ड और एक मजिस्ट्रेट था। क्या था? एक मजिस्ट्रेट न्यायाधीश था। ये बहुत ज्यादा फेमस था, मीन्स कि आप कह सकते हैं कि कुख्यात था किस चीज के लिए कि जो भी भारतीय क्रांतिकारी थे उनको बहुत ज्यादा ये कट, मतलब बहुत ही हार्श पनिशमेंट देता था, बहुत ही कठोर दंड देता था। तो इस पे जो भी अनुशीलन समिति के जो सदस्य थे उन्होंने बहुत ज्यादा, अ, मतलब अटेम्प्ट किया इनको, इनके मर्डर करने के लिए, बट अनसक्सेसफुल हुआ, ठीक है। और 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने इनके ऊपर, अ, बम फेंका, जो ठीक है, इनके ऊपर बम फेंका, लेकिन इन केस आप ध्यान रखिए कि बम मिस्टेकन से मीन्स कि पहचान नहीं पाया कि इसमें किंग्सफोर्ड ही बैठा हुआ है, और उस पे, अ, Prince Kennedy, Pringle, sorry Pringle Kennedy की वाइफ और डॉटर थी, मीन्स दो आ, आ, मतलब अंग्रेजी महिला थी, वो बैठी हुई थी, ठीक है, और एक ठीक है, इस बात ध्यान रखिएगा। और ये प्रिंस कैनेडी एक ब्रिटिश बैरिस्टर था, इसको आपको नहीं याद रखना, लेकिन दो इसमें ब्रिटिश महिला थी और उनकी कहीं ना कहीं मतलब जब बम फेंका गया तो उनकी मृत्यु हो गई, ठीक है, लेकिन जिसको मारना था वो नहीं मारा और खुदीराम बोस को पकड़ लिया गया, ठीक है, समस्तीपुर में, ओके। और इसलिए आपको पता होना चाहिए कि खुदीराम बोस का जो उस स्टेशन का नाम है खुदीराम बोस पूसा स्टेशन नाम है, ठीक है, समस्तीपुर में। और प्रफुल्ल चाकी को, प्रफुल्ल चाकी जो खुद को अपने आप को आत्महत्या कर ली, मीन्स कि अपने आप को <clears throat> गोली मार लिया, और खुदीराम बोस को 1908 में फांसी पर चढ़ा दिया गया। तो ये आपको ध्यान रखिए कि किंग्सफोर्ड हत्याकांड से खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी संबंधित है, 1908 में हुआ, मुजफ्फरपुर में हुआ, इतना आपको याद रखिएगा, सफिशिएंट है किसके लिए, तो डगलस किंग्सफोर्ड की हत्या के प्रयास के लिए। हम चलेंगे सवाल नंबर 122 की ओर। Why did Mahatma Gandhi support the Khilafat movement? Khilafat movement आपको पता है 1919, तो क्यों खिलाफत मूवमेंट का आखिरकार महात्मा गांधी ने सपोर्ट क्यों किया, समर्थन क्यों किया? क्योंकि गांधी ही चाहते थे कि जो मुसलमान है वो ब्रिटिश के खिलाफ लड़ाई में हमारा सपोर्ट करे, इसीलिए वो उन्होंने सोचा चलो मुस्लिम को अगर सपोर्ट करेंगे तो इंडियन मुस्लिम भी उसके लिए हमें कहीं ना कहीं सपोर्ट करेगा, जो हम आगे आने वाला जो कॉपरेशन मूवमेंट है उस चीज में कहीं ना कहीं जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट था उसमें सपोर्ट करेगा, और भी कोई हम प्रोग्राम और भी किसी तरह का हम एक्टिविटीज करेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं मुस्लिम सपोर्ट करेंगे, इसलिए उन्होंने खिलाफत मूवमेंट को सपोर्ट किया। देखिए खिलाफत मूवमेंट के बारे में बात कर रहा है, ये movement Ottoman empire, Ottoman empire को बचाने के लिए था, इस बात को ध्यान रखिएगा। ऑटोमन एम्पायर सपोर्ट किया था सेंट्रल पावर को वर्ल्ड वार फर्स्ट में, फिर जब वो हार गए तो ट्रीटी ऑफ वर्साइल हुआ, ठीक है, और ऑटोमन एम्पायर के एक्सटेंट को उनके मतलब कहने का मतलब एरियाज को कम कर दिया। द ट्रीटी ऑफ सेवर्स हुआ, ठीक है, और बहुत ज्यादा खलीफा के पावर के ऊपर बहुत ज्यादा कहने का मतलब हुआ कि रिस्ट्रिक्शंस बांध दिया। और द खिलाफत मूवमेंट इसलिए लॉन्च किया गया कि उनके पावर को रिस्टोर किया जाए, पोजीशन खलीफा का जो पोजीशन है उसको रिस्टोर किया जाए। गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट को सपोर्ट किया क्योंकि इंडियन मुस्लिम से चाहते थे कि वो आगे जो हम लोग नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के 1920 में उसमें वो सपोर्ट करे। तो खिलाफत मूवमेंट एंड हुआ newly formed republic of Turkey बनने से, ठीक है, और खलीफा के पोजीशन को अबोलिश कर दिया गया 1924 में। तो इस चीज को ध्यान रखिए 1924 में खलीफा के पोजीशन को अबोलिश की खत्म कर दिया गया। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। हम चलेंगे सवाल number 123, the method of moderate leader of the Congress. देखिए कांग्रेस के उदारवादी नेताओं की पद्धति। देखिए उदारवादी नेताओं का क्या पद्धति था, जैसे देखिए कांग्रेस दो भागों में बढ़ गए थे 1907 के सूरत स्प्लिट सेशन आपको पता होना चाहिए, तो मॉडरेट में और एक्सट्रीमिस्ट में। मॉडरेट का कहना था कि भाई हम ब्रिटिश यहाँ रहे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ब्रिटिश की जो जो भी जैसे उसमें असेंबली थे तो उसमें हम सब उसमें भाग लेंगे, हम उसमें अपने आप हम अपना मेरा पार्टी जाएगा, कांग्रेस पार्टी जाएगी, ठीक है, और हम असेंबली में रह के अपने अपने डिमांड्स को पूरा करवाएंगे। मतलब चाहते थे कि नहीं वो मतलब ब्रिटिश का जो भी मतलब कहने का मतलब ऐसा नहीं चाहते थे कि वो उनको भगा दिया जाए, ठीक है। लेकिन यही एक्सट्रीमिस्ट अलग थे। एक्सट्रीमिस्ट का कहना था कि सीधे हम चाहे ना कहीं आर्म्स का हेल्प लेना पड़ेगा, ठीक है, शस्त्र का हेल्प लेना पड़ेगा, तभी हम इनको हटा सकते हैं, बहुत सारे रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज करना पड़ेगा। ओके, तो इनका मेन कारण था कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन, मीन्स संवैधानिक रूप से, मीन्स कि हम संविधान बनवाएंगे, अपना राइट्स लेंगे। तो ये था मॉडरेट का मेथड। यहाँ पे लिखा हुआ है कि the moderate used constitutional agitations and aim at getting administrative reform, means कि प्रशासनिक सुधार चाहते थे वो, ठीक है, ब्रिटिश से। इस बात को ध्यान रखिए, मींस काउंसिल्स के चुनाव में लड़ेंगे, वहां पे हम इसकी मांग करेंगे। और वो ब्रिटिश सिस्टम ऑफ जस्टिस पे उनका भरोसा था और उनके प्रिंसिपल्स को फॉलो भी करते थे। और देखिए ध्यान रखिएगा, उनका जो प्रिंसिपल्स, मॉडरेट का प्रिंसिपल था वो था petitions, prayer and the protest. ये इनका थ्री पी इनका प्रिंसिपल था मॉडरेट का, जिन, जिनके लिए वो जाने जाते हैं। लीडर है आपके सामने है, आप देख लीजिएगा इसको कौन कौन है। एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि हम स्वराज लेंगे भाई, हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस ले जाएंगे, हम किसी के अंदर में नहीं रहेंगे, हम अपने आप से चलेंगे। और वो उनका अप्रोच था वो बहुत रेडिकल था, ठीक है। वो काउंसिल के एंट्री में वो अपोज करते, कहते कि हम जो काउंसिल्स है, जो भी आपका उस समय केंद्रीय विधानसभा है, ठीक है, उसमें हम भाग नहीं लेंगे, उनको हम अपोज करेंगे। और सेल्फ रिलायंस की बात करते थे और कहते थे कि वीपन अगेंस्ट डोमिनेशन, कहते थे कि हम शस्त्र का इस्तेमाल करेंगे, जैसे लाल बाल पाल आपको नाम पता है, अरविंदो घोष है और बहुत सारे, तो इसलिए अरविंदो घोष हैं, ये सारे कहीं ना कहीं कांग्रेस का बहुत ज्यादा उन्होंने उनके ऊपर टिप्पणियां की है, तो आपको पता होना चाहिए। तो कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन जो मेन मेथड था मॉडरेट लीडर का, ठीक है। एक चौबीस नंबर सवाल कहता है कि जालियांवाला बाग हत्या जो सॉरी जालियांवाला बाग जो है वहां पे लोग क्यों गैदर हुए थे, क्यों मतलब जमा हुए थे? तो पता होना चाहिए कि रॉलेट एक्ट लागू हो चुका था नाइनटीन नाइनटीन वाला, ना अपील ना दलील ना वकील। और उस समय सफीउद्दीन किचलू करके थे, डॉक्टर सफीउद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया था और इनके अगेंस्ट में लोगों ने विरोध किया था। जालियांवाला बाग था वहां पे अमृतसर में, वहां पे सब लोग एकत्रित हुए थे और वहां पे मतलब कहने का मतलब इस तरह चीज चल रही थी। लेकिन लेकिन चीजें क्या हुई कि अब देखिए जहां पे रॉलेट एक्ट लागू है, काला कानून लागू है, तो क्या हुआ कि ध्यान रखिएगा ये किसी के द्वारा इन्फॉर्म, मैं आपको नाम बता दूं, हंसराज इंडियन ही था, इसने इन्फॉर्म कर दिया, ठीक है, इन्होंने इसने इन्फॉर्म कर दिया माइकल ओ डायर को, ठीक है, माइकल ओ डायर को, ठीक है, इन्फॉर्म कर दिया, मैं पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया, ठीक है, पुलिस को ये माइकल ओ डायर उसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर था, क्या था, लेफ्टिनेंट गवर्नर था पंजाब का, ओके, कि इस तरह चीजें हो रही है, क्योंकि उस समय इस तरह था कि कहीं पे मीटिंग वीटिंग नहीं करना है। अब इसने ऑर्डर दिया आर डायर को, ठीक है, आर डायर था, इसने पूरे एक एग्जिट गेट था जालियांवाला बाग में, ठीक है, वहां उस एग्जिट गेट को बंद कर दिया और धमाधुधार गोली चलाने लगा। तो इस तरह चीजें हुई, तो बहुत ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई वहां पे, ओके। बाकी इसके लिए बहुत सारे कमेटी, जैसे हंटर कमेटी बैठा, हंटर कमेटी ब्रिटिश के द्वारा बैठाया गया, बोला कि बहुत ही तीन सौ कुछ लोगों की मृत्यु इसने बताया था, इसको इसको इस इस बात को नहीं माना। फिर कांग्रेस ने तहकीकात कमेटी बैठाया, ठीक है, तो और इन्होंने बताया कि हजार लोग की मृत्यु हुई वहां पे। तो ये सारे रीजन थे, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो कि माइकल ओडायर को इसलिए उधम सिंह ने देख, देख सकते हैं कि ये 1919 में हुआ और लगभग 21 साल के बाद कैक्सटन हॉल लंदन में उधम सिंह के द्वारा माइकल ओडायर की हत्या कर दी गई और ये उधम सिंह गदर पार्टी से संबंधित थी, इस बात को ध्यान रखिएगा। ओके, तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। चलेंगे सवाल नंबर 125 की ओर। The most important of the pre Congress nationalist organisations. Congress के पहले आ, सबसे महत्वपूर्ण अगर हम संगठन की बात करेंगे, मैं ऑलरेडी पढ़ा, पढ़ा चुका हूं, मैंने बताया था कि precursors of before Indian National Congress, Indian National Congress किसको किसको मानते हैं, तो मैंने बताया था Indian Association of Calcutta. Okay, इसको हम आ, मानते हैं कि ये कांग्रेस से पहले की एक राष्ट्रवादी संगठन था। ठीक है, इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता के बारे में बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में कि इसका एस्टेब्लिशमेंट अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। ओके, अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। ओके, और इसमें दो लोग थे, आनंद मोहन बोस एंड सुरेंद्रनाथ बनर्जी। ठीक है, इनके द्वारा आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के द्वारा इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता के एस्टेब्लिशमेंट किया गया, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो हम चलेंगे सवाल नंबर 126 के। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की गई है, सॉरी किसने किया, तो फॉरवर्ड ब्लॉक 1939 और इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया। तो बहुत सिंपल सवाल है ये। ओके, यहाँ पर देख सकते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में, देखिए तब त्रिपुरी संकट हुआ था, तो त्रिपुरी संकट हुआ। ओके, तो त्रिपुरी में जब ये एक बार हरिपुरा में, हरिपुरा में ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने, फिर उसके बाद त्रिपुरा में भी कांग्रेस के अध्यक्ष बन चुके थे, लेकिन यहाँ कुछ डिमांड था जो कांग्रेस के अंदर नहीं हो, पूरा हो पा रहा था, वहां से बाहर होके इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किया, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, और ये पहले प्रेसिडेंट भी बने और एस एस जो कैवेसीर्स थे वो इनके वाइस प्रेसिडेंट बने। ओके, और फॉरवर्ड ब्लॉक का अपना पहला जो कॉन्फ्रेंस हुआ था ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस, वो नागपुर के जून 1940 में हुआ था। ओके, और दूसरा आरा के बिहार में हुआ था। बिहार के लिए बहुत महत्वपूर्ण ये हमारा सेशन रहेगा, इस चीज को आपको ध्यान रखिएगा। ठीक है, सेकंड जो कॉन्फ्रेंस हुआ था all India conference forward bloc का, वो आरा बिहार में हुआ था, इस चीज को आपको याद रखना। हम चलेंगे सवाल नंबर 127 की ओर। Who was the first president of All India Trade Union Congress? देखिए All India Trade Union Congress की बात करेगा, इसके जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे वो थे लाला लाजपत राय। ओके, देख सकते हैं कि All India Trade Union Congress का फॉर्मेशन 31 अक्टूबर 1920 को हुआ और लाला लाजपत राय इनके पहले प्रेसिडेंट बने और दीवान चमन लाल इनके फर्स्ट सेक्रेटरी बने। और it was form by the Congress to represent India at the International Labour Organisation. ILO जो होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, बताना इसका हेडक्वार्टर का। ठीक है, चलिए अब इसको रिप्रेजेंट करने के लिए इसका स्थापना हुआ था और All India Trade Union Congress है जो World Federation of Trade Union से अफिलिएटेड था, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है, हम चलेंगे सवाल नंबर 128 की ओर। Where was the first All India Kisan Mahasabha form?
देखिए ऑल इंडिया किसान महासभा की बात कर रहा था, इसका फॉर्मेशन लखनऊ में हुआ था। आपको पता होना चाहिए, मैं इसको पाँच छह बार बता चुका हूँ। ऑल इंडिया किसान सभा लखनऊ सेशन में हुआ था और 11 अप्रैल 1936 में। ओके, अब बिहार प्रोविंशियल किसान सभा बोलेगा तो उन्नीस सौ उनतीस में स्वामी सहजानंद के द्वारा। और ऑल इंडिया किसान सभा इसके प्रेसिडेंट कौन बने थे? स्वामी सहजानंद। इस चीज को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलते हैं सवाल नंबर 129, the revolt of 1857 at Lucknow was led by. Lucknow के में जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ सत्तावन का, उसमें लखनऊ की तरफ से नेतृत्व किसने किया था आपको पता होना चाहिए, बेगम हजरत महल अवध का, ठीक है। तो बेगम हजरत महल जो अवध की बेगम थी और नवाब वाजिद अली शाह के सेकंड वाइफ थी, इन्होंने इस चीज को लेड मीन्स कहने का नेतृत्व किया अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का लखनऊ से, इस चीज को ध्यान रखिएगा। और जब ब्रिटिश ने अठारह सौ छप्पन में अनेक्स कहने का मतलब कि अवध को अपने अनेक्स कर लिया था और वाजिद अली शाह को कलकत्ता के लिए भेज दिया, एक्साइल कर दिया था कि वहां से निर्वासन कर दिया था, कर दिया गया था कलकत्ता में। बेगम हजरत महल लखनऊ में ही थी और इन्होंने उनकी जो आर्मी में राजा जयलाल सिंह थे जो ब्रिटिश के अगेंस्ट में रिबेल किया और ठीक है, she declare her son Birjis Qadar as a ruler of Awadh, और इन्होंने अपने सन विरजी कदार को अवध का नवाब कहने के शासक रूप में घोषित किया। फिर उसके बाद विद्रोह को दबाया गया और इनको नेपाल भेज, ये नेपाल भाग गए। वहां पे ब्रिटिश ने फिर आ, उनको फिर ब्रिटिश ने दोबारा लखनऊ को कैप्चर कर लिया। She died in Nepal and her tomb is located in the central part of Kathmandu. चलिए, ये सब महत्वपूर्ण चीज नहीं, इस बात को ध्यान रखिएगा। चलेंगे सवाल नंबर 130 की ओर। क्विट इंडिया मूवमेंट बिगन। देखिए क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करें, करो या मरो यहीं से आया था। तो क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करेंगे, वर्धा जो कांग्रेस का सेशन हुआ था वहां से इस चीज का शुरुआत हुआ और ये 8 अगस्त 1942 से शुरुआत हुई। कभी कभी आपको डेट 9 अगस्त मिलता है तो रात को बेसिकली हुआ था, तो 8 से 9 अगस्त 1942, इसलिए ऑपरेशन जीरो आवर भी चला था, बहुत सारे लोगों को पकड़ा गया था। तो देख सकते हैं कि Quit India resolutions was passed by the Congress working committee in July 1942 at Wardha, ठीक है, वर्धा सेशन। और क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा 8 अगस्त 1942 को। इसमें डू अड़ा करो या मरो का नारा दिया गया था। ओके, और ये बॉम्बे से शुरुआत हुई थी, इस चीज को आपको याद रखना है। सवाल नंबर एक सौ इकतीस की बात करेंगे। क्या after the revolt of 1857 the British recruited soldier from the, देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तो पता है कि विद्रोह जो है सैनिक विद्रोह से स्टार्ट हुआ था। तो बेसिकली जब ये विद्रोह हुआ तो उसके बाद कहीं ना कहीं बहुत सारे जब सैनिक भड़क जाएंगे, फिर उसके बाद रिवोल्ट को दबाया गया। बोला कि उसके बाद सैनिकों की भर्ती कहां से किया अंग्रेजों ने। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी तीन तरह के प्रेसिडेंसी, उनके पास तीन प्रेसिडेंसी थे, देखिए लिखा गया है East India Company maintain three presidency army, Bengal army, the Madras army and the Bombay army. ये तीन जगह के आर्मी रखते थे।
ठीक है, अठारह सौ सत्तावन से पहले, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के रिवोल्ट के पहले देखिए यहाँ लिखा गया है कि Bengal army mainly from Bihar, Awadh and Agra, यहाँ के लोग रहते थे। मद्रास आर्मी में मद्रास, हैदराबाद और सेंट्रल प्रोविंस के लोग रहते थे इसमें, ठीक है। और रिवोल्ट के बाद बंगाल आर्मी को फिर से रीऑर्गेनाइज किया गया और बंगाल आर्मी की बात करेंगे, इसमें ब्राह्मण थे, राजपूत थे और मुस्लिम थे, ठीक है। कर on the reorganisation of Bengal army तो म्यूटिनी वेयर रिप्लेस, जो भी लोग विद्रोह किया था उसको हटाया गया और उस, उसके जगह पर सिख लाए गए, पंजाबी मोहम्मडन लाए गए और पठान रेजिमेंट के लोग लाए गए। तो कहीं ना कहीं गोरखा, सिख एंड पंजाबी लोग शामिल हुए जब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद कहा बंगाल आर्मी, इस चीज को आपको याद रखना, ठीक है। 132 की बात करें militant phase of trade union movement. देखिए अगर भारत में ट्रेड यूनियन आंदोलन का उग्रवादी चरण को देखा जाए तो ये 1926 से लेके उन्नीस सौ उनचालीस तक का जो जो रेन है, आप कह सकते हैं जो टाइम पीरियड है, वो उसे हम ट्रेड यूनियन आंदोलन का उग्रवादी चरण मानते हैं, ठीक है। देखिए all India trade union Congress का स्थापना क्यों हुआ था, नाइनटीन उन्नीस सौ बीस में हुआ था, लाला लाजपत राय पहले इसके अध्यक्ष बने, ठीक है। तो ये इनका था कि जो भी वर्कर है उनका ग्रीवांसेस को, उनके ग्रीवांसेस को सुनना, उनके रिप्रेजेंट करना आईएलओ में। 1920 में बहुत ज्यादा आपने देखा कि सेवरल कम्युनिस्ट बैक ट्रेड यूनियन, बहुत सारे ट्रेड यूनियन को, मीन्स कहने का मतलब है बहुत सारे कम्युनिस्ट जो थे ट्रेड यूनियन को कहीं ना कहीं समर्थन दिया। Several union leaders were charged with sedition in the Kanpur Bolshevik conspiracy case. Kanpur का बोल्शेविक कॉन्स्पिरेसी केस हुआ, वहां पे बहुत सारे यूनियन लीडर को देशद्रोह के लिए चार्ज किया, मीन्स कि देशद्रोह के लिए उन्हें दोषी ठहराया गया। द ट्रेड यूनियन एक्ट आया 1926 में, ठीक है, उसमें था कि was pass to register trade union, जितने भी ट्रेड, ट्रेड यूनियन थे उनको रजिस्टर्ड करने का काम था इस, इस एक्ट के through. The militant approach of communist toward class struggle led to a split in All India Trade Union Congress sorry session या as its Nagpur session of उन्नीस सौ उनतीस, उन्नीस सौ उनतीस का नागपुर सेशन हुआ, तो वहां पे all India trade union Congress जो था उसका कहीं ना कहीं एक आप कह सकते हैं कि स्प्लिट हो गया, ठीक है। कौन सा, तो कम्युनिस्ट, इस बात है कम्युनिस्ट मतलब कहने का मतलब कि मतलब कम्युनिस्ट में बैठ गए, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो पीरियड फ्रॉम 1926 से लेकर 1940 को मिलिटेंट फेज बोलते हैं ट्रेड यूनियन मूवमेंट का, इस बात को ध्यान रखिए। जब हम लोग सब पढ़ेंगे, हम लोग जब ऑप्शन पढ़ेंगे तो डिटेल से पढ़ेंगे चीजों को, बहुत आ, ये सारे बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। उन्नीस सौ एक सौ तैंतीस सवाल नंबर कहता है कि which region of India was known for cultivation of poppy plant. देखिए मैं पढ़ा चुका हूँ कि अफीम के लिए अगर जाना जाता था या सोरा के लिए जाना जाता था तो वो जाना, जाना जाता था बिहार। बिहार इसके लिए फेमस था for the cultivation of poppy plant या अफीम के लिए, तो Bihar is the right answer.
राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना कब की? तो ये मैं बता चुका हूं कि 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की। ओके, इस बात को आपको याद रखना है। तो राजा राम मोहन राय के बारे में मैंने बहुत डिस्कस किया था पिछले क्लास में, आज भी हम डिस्कस करेंगे और इसके बाद राजा राम मोहन राय से सवाल कुछ भी आएगा तो आप लोग उत्तर दे पाएंगे। राजा राम मोहन राय को पहले बात फादर ऑफ इंडिया रेनेसा बोला जाता है, मीन्स कि इन्हें भारतीय पुनर्जागरण के पिता बोला जाता है। ओके, इनका जन्म वेस्ट बंगाल 1772 में। ये आइडल वर्शिप मीन्स की मूर्ति पूजा और जो भी हिंदू रिचुअल्स हैं ऑर्थोडॉक्स, उनको ये हमेशा कहीं ना कहीं उनके अगेंस्ट में थे। ओके, और ये एकेश्वरवाद, एकेश्वरवाद पे बल देते थे। इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की 1914 में, ये ध्यान रखिएगा। फिर तुरंत 14 साल बाद स्थापना करेगा ब्रह्म समाज का, ठीक है, ब्रह्म सभा का, फिर बाद में ब्रह्म समाज बन जाएगा, वो अलग बात है, लेकिन ब्रह्म सभा या ब्रह्म समाज पूछा तो 1828 हम उत्तर देंगे, ठीक है, ठीक है। फिर इन्होंने 1929 में सती प्रथा को खत्म किया लॉर्ड विलियम बेंटिंक के हेल्प से, और उनके लिए, उसके लिए एक्ट जो रेगुलेशन आया था बंगाल सती रेगुलेशन 17वां, ये बहुत बार मैं बता चुका हूं, इसको याद रखिए। इस एक्ट को भी आपको याद रखना, किस एक्ट के थ्रू सती को हटाया गया लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, तो बंगाल सती रेगुलेशन 17वां। ओके, फिर 1829 में ये इंग्लैंड गए। ओके, और क्योंकि जो किंग अकबर जो थे उसमें मुगल शासक अकबर द्वितीय था उसके रिप्रेजेंटेटिव के रूप में, और इसीलिए इसको राजा का टाइटल मिला, इसलिए राजा राम मोहन राय इनको बोला जाता है। इन्होंने हिंदू कॉलेज 1817 में कोलकाता में, ठीक है, डेविड हारे के साथ, फिर एंग्लो हिंदू स्कूल 1822 में, वेदांता कॉलेज 1826 में, ओके, और बहुत सारे इनका बुक भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं ए गिफ्ट टू मोनोथिस्ट, तुफुत उल मुहाबदीन इनका बुक का नाम है, बेसिकली इंग्लिश में नाम से देख सकते हैं, ए गिफ्ट टू मोनोथिस्ट 1809 में, परसीप्ट ऑफ जीसस उन्होंने बुक लिखा 1820 में, ब्राह्मणिकल्स इनका भी एक आ, कहने का मतलब कि न्यूज़पेपर था, एक तरह से आप बोल सकते हैं मैगजीन था, ब्राह्मणिकल्स इंग्लिश में इनके द्वारा लिखा गया। बंगाली वीकली न्यूज़पेपर संवाद कौमुदी, ये बहुत ज्यादा पूछा गया, इसको आप याद रखिएगा, ठीक है। इनकी मृत्यु 1833 में हुआ था, कहाँ पे, तो यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। तो ये इतना चीजों मैंने बताया, उसको मैं, मैं कई कई बार मैं रिपीट किया हूँ, और बेसिकली पिछले सेशन, इसके पिछले सेशन में मैंने रिपीट किया, उससे पहले मैंने बहुत बार रिपीट किया राजा राम मोहन राय के बारे में। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है, जितने भी बुक्स है, जितने भी मैगजीन्स है, मैं सब कुछ बार बार रिपीट कर रहा हूँ, तो मुझे बार बार बताने की जरूरत नहीं है। आपको अगर एग्जाम में आएगा तो आप बता, बता पाएंगे। ओके, और उसके बाद देखिए लिखा गया है, इसके बाद देखिए ब्रह्म समाज के बाद देखिए ध्यान रखिएगा कि 1866 में ब्रह्म समाज बट गया, और इस बात ध्यान रखिएगा केशव चंद्र सेन के द्वारा ब्रह्म समाज के नाम से जाना जाना लगा ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया। तो पूछा जाता है कि भारतीय ब्रह्म समाज का स्थापना किन्होंने किया, तो केशव चंद्र सेन के द्वारा। खाली ब्रह्म समाज रहेगा तो मोहन रॉय, लेकिन भारतीय ब्रह्म समाज रहेगा तो केशव चंद्र सेन के द्वारा, ठीक है। और एक आदि ब्रह्म समाज ये देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। ये दोनों चीज आपको याद रखना है। हम चलेंगे सवाल नंबर 135, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन? देखिए सत्यार्थ प्रकाश की बात करेंगे, ये बुक है स्वामी दयानंद सरस्वती का। वेदों की ओर लौटो आपको पता होना चाहिए, इन्होंने वेदा पे बल दिया, ठीक है। तो इनका मूल नाम मूल शंकर तिवारी, ठीक है। और अठारह चौबीस में इनका जन्म गुजरात में हुआ। ये इन्होंने वेदों की ओर लौटो का स्लोगन दिया, ओके, और बोला कि वेदा जो है सारे नॉलेज का सोर्स, सारे जितने भी ज्ञान उनके स्रोत है। इन्होंने सत्य प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश हिंदी में, ओके। वेद भाष्य भूमिका, ये वैदिक कमेंट्री है एक तरह से। वेद भाष्य एक ये भी वैदिक कमेंट्री संस्कृत में, तो इसको याद रखना, ठीक है। सत्यार्थ प्रकाश, वेद भाष्य और वेद भाष्य, ठीक है, इस बात ध्यान रखिएगा। अब देखिए इनके द्वारा आर्य समाज 1875 में। अब चलेंगे सवाल नंबर 136 की ओर। अनुशीलन समिति क्या था? सिंपल है, एक रिवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन था, एक क्रांतिकारी संगठन था। अनुशीलन समिति ने तो बहुत सारे क्रांतिकारी कहीं ना कहीं जो घटनाएं हुई उनको अंजाम देने में पीछे इनका हाथ था। अनुशीलन समिति, किंग्सफोर्ड हत्या 1908 में, प्रफुल्ल चाकी, अब अभी मैंने आपको बताया खुदीराम बोस, ओके। तो आप देख सकते हैं ये अनुशीलन समिति है। अनुशीलन समिति का स्थापना 1902 में हुआ था। अरविंदो घोष और उसका भाई बरिंदर घोष दोनों ने मिलकर किए थे, और इनका था कि ब्रिटिश रूल को खत्म करना, ओके। इनका बुक्स आप देख सकते हैं कि इस ऑर्गेनाइजेशन का आपको देखने के आप मत कुछ जर्नल्स पब्लिश किए, जैसे कि जुगांतर 1906 में, ठीक है, अभी अविनाश भट्टाचार्य के द्वारा, भूपेंद्र दत्त के द्वारा। ये जुगांतर जो आ, कह सकते हैं कि जनरल है वो अनुशीलन समिति का ही कहीं ना कहीं एक उपज है, ठीक है। 1902 से लेकर 1930 तक के बहुत सारे कांडों को अंजाम दिया। कुछ मेंबर्स हैं अरविंदो घोष, बघा जतीन, प्रफुल्ल चाकी, खुदीराम बोस, सचिंद्रनाथ सान्याल एंड बहुत सारे, सारे आपको नाम याद रखना है। अब देखिए अनुशीलन समिति का एक ब्रांच पटना में खुला 1913 में सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा। सचिंद्र नाथ सान्याल के द्वारा पटना में एक ब्रांच खुला था अनुशीलन समिति का, इस बात को आपको याद रखना, ठीक है। एक सती से हम सवाल करेंगे ring fence policy. Ring fence policy जो है वॉरेन हेस्टिंग से संबंधित है, ठीक है, वॉरेन हेस्टिंग से संबंधित है रिंग फेंस पॉलिसी, इस चीज को आपको याद रखना। अब रिंग फेंस नीति क्या है, देखिए रिंग फेंस नीति की बात करेंगे, देखिए यहां लिखा हुआ है Uh, when Hastings became Governor General, British were not so powerful to directly interfere in the internal affair of any other state. That's why they follow ring fence policy. देखिए स्टार्टिंग जैसे वॉरेन हेस्टिंग्स की बात करेंगे तो कब था, सत्रह सौ बहत्तर वाला टाइम टाइम पीरियड है, ओके। अब देखिए जब उस समय बात करेंगे तो उस समय इतना ज्यादा इन लोगों का प्रभुत्व था नहीं कि डायरेक्टली कोई भी स्टेट को मामले में इंटरफेयर कर देगा, ठीक है। तो रिंग फेंस पॉलिसी का ये टाइम पीरियड, इतना दिन तक रिंग फेंस पॉलिसी चला था, इस बात को ध्यान रखिए। बाद में सब्सिडी अलायंस आएगा, सारी चीजें अलग है, ओके। फिर बाद में राज हड़प नीति आएगा। अब रिंग फेंस पॉलिसी जो है इसका मन था कि बफर स्टेट, इसका मेन एम था बफर स्टेट बनाना, ठीक है। कैसे, जैसे मान लेते हैं एक ब्रिटिश टेरिटरी, यहाँ पे ब्रिटिश लोग रह रहे हैं, ठीक है। अब कहा कि जितने भी इसके चारों तरफ राज्य हैं, जितने इसके चारों तरफ राज्य हैं, अब ये देखिए उस समय अगर हम बात करेंगे वारन हेस्टिंग की बात करेंगे तो उस समय सबसे मेन जो था मराठा और मैसूर था, ठीक है। मराठा और मैसूर सबसे ज्यादा इसके, इसके अगेंस्ट में थे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ओके। और इसीलिए बफर स्टेट इसने बनाना चाहा। अब ये क्या था कि पहले हैदराबाद को बफर स्टेट, मतलब कहना कि इसको मिला के रखेंगे, इसको प्रोटेक्शन देंगे, ठीक है। अब ये है कि क्या है कि जो भी मेरा दुश्मन है उससे हेल्प करेगा, ऐसा था, ठीक है। मतलब बफर स्टेट बना, बना के रखना है। जैसे देख सकते हैं अवध, रोहिलखंड है, ये सारे मराठा के अगेंस्ट बफर स्टेट के रूप में काम किया। और हैदराबाद को एंग्लो मैसूर, आप देखो कि हैदराबाद बार बार हेल्प करता था एंग्लो मैसूर बार में, तो ये सारे इनका काम था बफर स्टेट बनाने का, ठीक है। लॉर्ड वेलेजली पता है, सहायक संधि, ओके। रिंग फेंस का एक समझ सकते हैं कि रूफ है एक तरह से, ओके। तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ गया होगा। Ring fence policy Warren Hastings से संबंधित है। एक सौ अड़तीस नंबर सवाल कहता है कि the prime minister of England at the time of quit quit India movement. देखिए मैंने बताया कि जितने भी मूवमेंट हुए हैं, जैसे वर्ल्ड वार हुआ, ओके, बहुत सारे कैबिनेट मिशन आया, ओके, जैसे आप देख सकते हैं, तो उस समय कौन गवर्नर जनरल था, इंग्लैंड में कौन प्रधानमंत्री था, ये कम से कम आपको याद होना चाहिए। मैं आपको बार बार बोलता हूँ। तो जब क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ उस समय जो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे वो विंस्टन चर्चिल थे। कौन थे? चर्चिल थे। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। वर्धा सेशन, वर्धा सेशन मैंने जस्ट बताया कि वर्धा सेशन से पास हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट, करो या मारो, ग्वालियर टैंक, बॉम्बे। एक सौ उनचालीस नंबर सवाल कहता है कि देवबंद स्कॉलर का नाम बताइए जिसने फ्रीडम मूवमेंट में बहुत ज्यादा योगदान दिया। देखिए देवबंद स्कॉलर, देवबंद की अगर हम बात करेंगे एक तरह का संगठन था, इस चीज को जानिए। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो अगर हम बात करें तो अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद बहुत ही महत्वपूर्ण देवबंद से जुड़े जुड़े हैं और इन्होंने बहुत ज़्यादा फ्रीडम मूवमेंट में सपोर्ट भी किया। देखिए अब्दुल कलाम आजाद को पहला एजुकेशन मिनिस्टर बोला जाता है, बोला जाता है क्या मतलब कि थे। Of the Deoband movement was established in Deoband in Saharanpur district in अठारह सौ छियासठ by Mohammad Qasim Nanautavi and Rashid Ahmad Gangohi. इन दोनों के द्वारा देवबंद मूवमेंट की शुरुआत की गई, पहला बार, ठीक है। इट वाज रिवाइवलिस्ट मूवमेंट, ठीक है, sorry revivalist movement with Sunni Islam that form around Darul ul Uloom Islamic seminary in the town of Deoband. कुल मिला के आप ये समझिए कि एक तरह का रिवाइवलिस्ट मूवमेंट था, मतलब जो सुन्नी को रिवाइव करने की बात यहाँ पे था, ठीक है।
अबुल कलाम आजाद के जन्म के बारे में है कि मक्का में इनका जन्म हुआ बेसिकली, और ये पार्टीशन ऑफ बंगाल के भी अपोजिशन में रहे। इ-, इन्होंने मौलाना आजाद की बात कर रहा है कि, अ, वर्क फॉर वकील एक न्यूज़पेपर था अमृतसर से, उसके लिए काम किया। ओके, और इन्होंने एक न्यूज़पेपर भी शुरुआत की जिसको अल हिलाल के नाम से जाना जाता है। इन्होंने बहुत सारे बुक लिखे, इंडिया विंस फ्रीडम, गोबर खातिर, ओके, तजीकरा, तर्जुमानुल कुरान, तो ये सारे आपको कम से कम अल हिलाल ये बहुत महत्वपूर्ण है, इंडिया विंस फ्रीडम ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये दोनों बुक आपको याद रखना है। ठीक है, तो यहाँ तक आपको चीजें समझ में आ गया होगा। हम चलेंगे सवाल नंबर 140 की ओर। शारदा मणि कौन थी? ठीक है, यहाँ पे कौन थे लिखा गया। बेसिकली शारदा मणि की बात करेंगे तो क-, रामकृष्ण परमहंस की वाइफ थी। ठीक है, रामकृष्ण परमहंस की वाइफ थी शारदा मणि, इस चीज को आपको याद रखना। ठीक है, हम चलेंगे सवाल नंबर 141, All India Trade Union Congress की स्थापना मो-, बॉम्बे में कब हुई? देखिए All India Trade Union Congress की स्थापना की बात करेंगे तो 1920 में तो आपका हो चुका था, आपको पता होना चाहिए, अ, बॉम्बे में। तो ये सेम चीज है, यहाँ पू-, पहले पूछा कि All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई, फिर पूछता है कि All India Trade Union Congress के पहले अध्यक्ष कौन हुए, लाला लाजपत राय। अब पूछा कि All India Trade Union Congress का स्थापना बॉम्बे में कब हुआ, बस कंफ्यूज किया गया है सवाल को, चार पांच बार घुमा के पूछा है, तो 31 अक्टूबर 1920 को। सेम चीजें हैं, फिर पढ़ लीजिएगा। हम चलेंगे सवाल नंबर 142 को। अमृता बाजार पत्रिका में बहुत बार बता चुका हूं, शिशिर कुमार घोष। अमृता बाजार पत्रिका जो है शिशिर कुमार घोष और मोतीलाल घोष के द्वारा 1868 में शुरुआत की गई, एक तरह का डेली न्यूज़पेपर था। ओके, और 1871 में पत्रिका के, अ, जो ऑफिस था उसको कलकत्ता, अ, मूव किया गया। ठीक है, और फिर इंग्लिश और बंगाली दोनों में इन्होंने न्यूज़पेपर को, अ, छापना स्टार्ट किया 1878 तक। उसके बाद फिर इंग्लिश न्यूज़पेपर बन गया जब वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आ गया। तो कौन लाया था? लिटन। कौन खत्म किया 1881 में? रिपन। ये मैं बार बार रिपीट करता हूं, बार बार याद करना है। ओके, तो ये सारी चीजें आपको समझ में आ गया। चलते हैं हम आगे, सवाल नंबर 143। कांग्रेस, अ, किसने कहा Congress movement was neither inspired by the people nor devised और प्लान बाय देम। कह रहे कि जो कांग्रेस की जितनी भी आंदोलन है ना ही तो लोगों के द्वारा प्रेरित है और ना ही लोगों के द्वारा प्लान किया गया। ओके, अब ये चीजें समझिएगा कि ये कौन बोला होगा, ये बोलेगा, अ, जो कांग्रेस के अगेंस्ट में होगा। तो ये बोला गया था लाला लाजपत राय के द्वारा। ठीक है, लाला लाजपत राय ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया 1888 में। He wrote a book Young India during his stay in the US and is published there for the first time in 1916. चलिए अलग चीज है, यंग इंडिया के लेखक कौन है? लाला लाजपत राय, इतना याद रखिएगा। ओके, अब देखिए Congress movement was neither inspired by the people nor devised और नॉर प्लान्ड बाय देम। ये समझिए में तो कहने में तो कांग्रेस को बताया जा रहा है कि उस तरह का संस्था नहीं है कि हर एक वर्ग के लोगों को ये, अ, प्रतिनिधित्व कर रही है।
ठीक है। अरबिंदो घोष इसलिए जो बुक लिखा था वो ओल्ड लैंप करके, ठीक है, ए सीरीज ऑफ एसे था, ठीक है, a series of letter old lamp करके जो बुक लिखा था उसमें उन्होंने बोला था कि कांग्रेस है जो, अ, हर तरह के वर्ग के लोगों को सपोर्ट नहीं कर रही है, ठीक है। बोला it was not a movement from within, no section of Indian people identify themselves with it so completely as to feel their existence as honourable man depend on its successful management. जब सक्सेसफुल होता है तभी इसको इस तरह से मतलब ऑनरेबल मैन के रूप में एग्जिस्टेंस देखा जाता है, फील किया जाता है, बट उतना है नहीं। तो ये लाला लाजपत राय के द्वारा बोला गया था। कांग्रेस को पढ़ेंगे डिटेल से, कौन, किसने कौन टिप्पणी किया, कांग्रेस क्या था, सेफ्टी बॉल थ्योरी क्या था, सब पढ़ेंगे। 144 नंबर सवाल कहता है कि गांधी इरविन पैक्ट जो साइन हुआ, ठीक है, तो उस पे महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई? गांधी इरविन समझौता में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाया वो तेज बहादुर सप्रू ने निभाया। देखिए तेज बहादुर सप्रू ने एक मीडिएटर के रूप में काम किया महात्मा गांधी और इरविन के बीच में, ठीक है। गांधी इरविन पैक्ट 1931 याद होना चाहिए। Second round table conference, second round table conference जिसमें भाग लिया था कांग्रेस ने। चलिए इतना समझ में आ गया। Okay, Sapru was eminent jurist during the period, ये बहुत अच्छे एक तरह से न्यायाधीश थे। He practice law before the high court of Allahabad अठारह छियानवे, अलग चीज। ये he was a member of United Province Legislative Council, एक मेंबर भी रहे हैं, और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर भी रहे हैं, और लॉ मेंबर भी रहे हैं वाइसराय काउंसिल के। और इन्होंने पूना पैक्ट में बहुत अच्छा अपना भूमिका निभाया 1932 में, इस चीज को आपको याद रखना। सवाल नंबर 145 कहेगा who propounded the doctrine of passive resistance. Passive resistance की बात करेंगे मतलब ये हुआ कि हम डायरेक्टली हिट नहीं करेंगे अंग्रेजों को, हम डायरेक्टली अटैक नहीं करेंगे, अंग्रेजों को सपोर्ट करना ही छोड़ देंगे। जहां पे अंग्रेजों को फायदा हो रहा है वहां पे हम अपना सपोर्ट हटा लेंगे, तो कहीं ना कहीं अंग्रेजों को इनडायरेक्टली रूप से कहीं ना कहीं उनको घाटा होगा, उनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम होगा और उनको लगेगा कि नहीं भारतीय विरोध कर रहे हैं। तो निष्क्रिय प्रतिरोध का सिद्धांत अरविंदो घोष के द्वारा किया गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा। और मैं करवा चुका हूं इस सवाल को। 146 नंबर सवाल कहता है कि कौन सा न्यूज़पेपर था जो, जो लिबरल के लिए, लिबरल के पॉलिसीज के लिए, जो उसमें उदारवादी नेता थे उनके पॉलिसीज के लिए, उनके नीतियों के लिए एक मुख, मुख पत्र का काम किया, ठीक है। तो मुख्य पत्र का मीन्स की माउथ पीस मीन्स की बहुत ज्यादा उनकी, उनकी बातों को उसमें मेंशन किया गया, वो बहुत ज्यादा, तो वो न्यूज़पेपर था लीडर। लीडर न्यूज़पेपर की बात में ध्यान रखिएगा, लीडर न्यूज़पेपर मदन मोहन मालवीय के द्वारा स्टार्ट किया गया था 1909 में इलाहाबाद, ठीक है। इसको एडिटिंग करते थे सी बाई चिंतामणि। न्यू इंडिया के बारे में पता है कि एनी बेसेंट ने स्टार्ट किया, कॉमनवेल एनी बेसेंट ने स्टार्ट किया, ठीक है, ये दोनों आपको याद होना चाहिए। फ्री प्रेस जर्नल जो है एक इंग्लिश न्यूज़पेपर था और स्वामी सदानंद के द्वारा स्टार्ट किया गया, ठीक है। यंग इंडिया आपको पता है कि महात्मा गांधी, इस चीज को आपको याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पे समझ में आपको आ गया। हम चलेंगे सवाल नंबर 147 की ओर।
और which Congress president negotiated with both Cripps Mission and Lord Wavell. देखिए क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल की बात कर रहा है, इस दोनों, अ, मतलब आप कह सकते हैं कि देखिए क्रिप्स मिशन कब आया था? 1942, ठीक है, और वेवेल योजना 1945 के टाइम। तो ये दोनों जो, अ, आपके, अ, आए, इसमें कांग्रेस अध्यक्ष ने बात किया, मीन्स कि दोनों मिशन से, अ, बात विमर्श किया। तो ये कौन थे? तो वो थे अबुल कलाम आजाद। अबुल कलाम आजाद में मैंने जस्ट बताया इसके बारे में। तो अबुल कलाम आजाद थे, बहुत यंगेस्ट पर्सन थे, उनको पता होना चाहिए इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल होने वाले। ओके, 1923 में प्रेसिडेंट बने थे 35 साल के एज में, ठीक है। फिर उसके बाद 40-45 में भी इन्होंने, अ, एज ए प्रेसिडेंट के रूप में, अ, सॉरी 40-45 में मतलब कहने का मतलब कि प्रेसिडेंट बने भी, और इन, इनके, अ, प्रेसिडेंटशिप में बहुत कुछ, अ, काम हुआ, जैसे कि लाहौर रेजुलेशन उन्नीस सौ, अ, ठीक है, August offer, Cripps mission, quit India movement, Wavell plan और शिमला कॉन्फ्रेंस। समझ में बात को, इन सारे में, अ, इन, इस में, इस, इस दौरान यही रहे थे प्रेसिडेंट, और बात भी किया था, जो भी मिशन आए, जो भी, अ, मतलब कहने का मतलब योजना आया, सबको कहीं ना कहीं इन्होंने बात किया। तो अबुल कलाम आजाद इज द राइट आंसर। 148 नंबर सवाल कहता है कि how many seats were given to depressed class under communal award and the Poona pact. देखिए कॉमनल अवार्ड और पूना पैक्ट आपको पता होना चाहिए। ओके, बेसिकली अब देखिए कॉमनल अवार्ड और पूना पैक्ट जब आया तो बेसिकली जो भी आपके उसमें दलित वर्ग थे उनको सीट की बात की गई। तो देखिए उसमें 71 और 147 सीट दिया गया, इस बात को आपको याद रखना है। देखिए the separate electorate for the Muslim, आपको पता है 1909 में हुआ था, ओके, कि मुस्लिम के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली। 1919 का एक्ट है, उसमें भी सिख के लिए, इंडियन क्रिश्चियन के लिए, एंग्लो इंडियन के लिए पृथक निर्वाचन प्रणाली की बात की गई। अब 1932 में जो मैकडोनाल्ड थे प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कॉमनल अवार्ड की बात की, कॉमनल अवार्ड की बात की, इसमें जो भी, अ, दलित थे उसको सीट वीट की, मतलब जो सेंट्रल असेंबली था उसमें सीट मिलने की बात थी, ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन इसका अपोज हुआ बेसिकली। अगर, अगर हम बात करेंगे बी आर अंबेडकर की बात करेंगे तो बी आर अंबेडकर तो इसका सपोर्ट में थे, क्योंकि, अ, ठीक है कम्युनल अवार्ड के सपोर्ट में, ओके, लेकिन महात्मा गांधी ने इसको अपोज किया कि अगर, अगर सबको भाई सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया जाए तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है, सब लोग ही पूरा समाज बढ़ जाएगा, इसलिए इसका विरोध हुआ। और इस बात को ध्यान रखिए, इसे लिखा गया Mahatma Gandhi considered the communal award as an attack on unity of India and was against the Indian nationalism, ठीक है, इसलिए वो, अ, भूख हड़ताल पर चले गए थे यरवदा जेल में, ठीक है, 20 सितंबर 1932 को। और इसीलिए, अ, ध्यान रखिएगा कि जो पूना पैक्ट हुआ था, पूना पैक्ट हुआ था जिसमें तेज बहादुर सप्रू ने एक मीडिएटर के रूप में भूमिका निभाई थी, बेसिकली, अ, महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर के बीच में, तो इसके लिए और फिर बाद में जाके ये डिमांड जो मतलब था कॉम्प्रोमाइज हुआ दोनों के बीच में पूना पैक्ट 1932 में। और उसके बाद पूना पैक्ट में सेपरेट इलेक्टोरेट वाला जो था उसको हटा दिया गया कि नहीं, जो डिप्रेस्ड क्लास है सबके लिए अगर पृथक निर्वाचन प्रणाली हो जाएगा तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगा, ठीक है।
और उसके लिए रिजर्वेशन की बात कर दी गई, रिजर्व कर दिया गया सीट, सीट कर दिया गया, ध्यान देखिए इकहत्तर से सैंतालीस सीट कर दिया गया प्रोविंशियल लेजिस्लेचर में, इस बात को ध्यान रखिएगा। ओके, इस चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। And eighty percent eighty percent of the total in the central legislature means की सॉरी अठारह परसेंट, अठारह जितना भी सीट है आपके केंद्रीय विधानसभा में उसका अठारह परसेंट डिप्रेस्ड क्लास के लिए रिजर्व रहेगा। ओके, तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। हम चलेंगे सवाल नंबर 149 की ओर। Who among the following capitalist served as AICC treasurer for a long period and went to jail in 1930? देखिए AICC के ट्रेजरर के रूप में, एक कोषागा कोषाध्यक्ष के रूप में काम किया और वो जेल भी गए उन्नीस सौ तेईस में। वो कौन थे? तो वो थे जमनालाल बजाज, ठीक है। जमनालाल बजाज एक उद्योग उद्योगपति थे, फ्रीडम फाइटर भी थे और महात्मा गांधी के बहुत ही क्लोज एसोसिएट भी रहे हैं। उन्होंने कांग्रेस के ट्रेजर के रूप में बहुत मतलब बहुत समय तक काम किया, 1920 से लेकर 1942 तक आप देख सकते हैं। और 1923 में उन्होंने झंडा सत्याग्रह जो नागपुर में हुआ था उसमें उन्होंने पार्टिसिपेट किया। गांधी सेवा संघ की स्थापना उन्होंने किया उन्नीस सौ तेईस में और ऑल इंडिया खादी बोर्ड की भी इन्होंने कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन किया। उनको अरेस्ट किया गया, दो साल का कठिन दंड दिया गया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के कारण, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिए जमनालाल बजाज। आज का लास्ट सवाल हमारा है 150 नंबर सवाल, Which British commander was defeated at Santhal. देखिए मैंने संथाल अपराइजिंग के बारे में, मैंने संथाल रिवोल्ट के बारे में मैंने बहुत कुछ बताया, सिंधो कानो, ठीक है, तो फूलो झानो, ये सारे कुछ ऐसे लीडर हैं जो कि संथाल मूवमेंट में सम्मिलित थे। ओके, संथाल मूवमेंट के बारे में बताया कि जो रीजन जो जिसमें रहते थे संथाल परगना, उसे दामन एक को बोला जाता था। ओके, और ये जो ये जो मूवमेंट जो ये सॉरी ये जो आपका संथाल रिवोल्ट हुआ, इसमें शुरुआत में जो अंग्रेज कमांडर था मेजर वॉरो, उसकी हार हुई थी, भी बाद में दबा दिया गया। तो यही पूछा ना किसकी हार हुई थी, तो मेजर वॉरो, इस बात को ध्यान रखिए, मेजर वॉरो को हरा दिया गया। तो देखिए संताल मूवमेंट, सॉरी संताल रिवेलियन, ठीक है, मूवमेंट भी चलेगा, स्टार्टेड किया गया था तीस जून अठारह सौ पचपन को। सिंधु का सिद्धू मुर्मू, कान्हू मुर्मू एंड चांद और भैरव, ये चार लोग थे और इनकी दोनों बहन, सिंधु मुर्मू की बहन फूलो और झानो इससे संबंधित है। ये सवाल पूछा है, फूलो और झानो किस मूवमेंट से संबंधित है, ठीक है। दामन को, को किसको बोला था, जो जिसमें संथाल लोग रहते थे, संथाल परगना, उसको दामन को बोला जाता था। और मेजर वोरो को हराया गया था पीरपांती के पीरपैंती के पास, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो आज से अगर भी संथाल रिबेलियन से सवाल आएगा, संथाल मूवमेंट से, तो आप लोग उत्तर दे पाएंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। नेक्स्ट सेशन जो हमारा कल का होगा वो लास्ट सेशन होगा आपका Modern History का, ठीक है, Modern History का लास्ट सेशन होगा। इसके बाद हम लोग फिर चलेंगे ज्योग्राफी या पॉलिटी जो भी हमारा उस पर और चलेंगे प्रीवियस ईयर की ओर। सेशन में मजा आ रहा होगा तो आप लोग एक बार लाइक जरूर करेंगे, अगर आप लोग नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करेंगे, मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, आप लोग सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो मिलते हैं कल के वीडियो में, और आपको जल्दी मिलेगा बजट का वीडियो, तो इसको भी देखना देखना आपको है, ठीक है। चलिए धन्यवाद।